गुडेवनें हिमाचल लोग लापता हुए हैं वहीं बताया जा रहा है कि रविवार को पालंपूर के युवक का शब बरामत किया गया अब उसे हिमाचल लाने की तैयारी की जा रही है बाखी लापता लोगों की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है हम यहां पर हिमाचल प्रदेश सरकार के निर्वेशा नुसार रटना स्थाल पर रिशी गंगा प्रोजेक्ट में खड़े हैं यहां पर सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है और हमें उमीद है कि हमारे जो लोग इसमें दवे हैं उन्हें जल्द निकाल दिया जाएगा हमाचल से आने वाले जो भी लोग है जो आपने परिजनों इतलाश में आना चाहते हैं वो प्रिपया हम से संपर करें हमें सरकार के निर्लिशन दोरह यहां सब़ेगा है और उनके आने की जो भी लोग आएंगे उनके रहने की और उनके खाने परने की हमने पून रूप से दिवस्ता कर रखी है और हमारे नंबर पर जिसे आप में तरसते हैं 941806377 पर तनी भी आदर्श मुख्यमंत्री बॉइस स्कूल विलासपूर में स्वामवार को उश्रिक्षा विभाग द्वारा समिक्षा सभा का आयोजिन किया गया इसके अध्यक्षता उच्षा देशिक विलासपूर राजकुमार शर्मा ने की सभा में जिला के एजुकेशनल ब्लॉग के तहर सदर खंड के सभी प्रधानाचारे वा मुख्या ध्यापकों ने भाग लिया इस दोरान स्कूल की विभिन समस्याओं को निप्टाने के लिए समिक्षा की गई वहीं विभि विभि में समिक्षा सभाएं आयोजित की जा चुकी है विशेशकर स्वरणीन हिमाचल वर्स जो बनाया जाना है योकि 25 जनुरी 22 तक हमने पूरी गतिविदियां अपने स्कूलों में की जानी है उनके उपर विशेशकर बारता हुई इसके इलावा स्कूलों और हमारे करे लैवा डिरेक्टरीट ऑफ हार एजूकिशन के साथ बेटर कम्वनिकेशन के लिए बेटर तालमेल के लिए यह जहां जहां पे कमी रही है वो सभी मुखियों के साथ डिसक्स करके उसके समधान के लिए करके जो है वो विभीन मुदों के ओपर करेंगे इसको लेकर मिनी सजी वाले सभागार नालागड में बैठक आयोजित की गई गौ सेवा आयोग के उबाध्यक्ष अशोक शर्मा ने बताया कि जल्फी सोलन गोबे सहारा गौवंश मुक्त जिला घोशित कर दिया जाएगा उन्होंने कहा कि गौवंश के हित के लिए सरकार वा आयोग पूरी तरहा गंभीर है सहारा मिले और कोई भी गौवंश सडकों पर ना रहे उस दिन मानिया मुख्या मंतरी जी यह भी इस जिला को एक सवगात देंगे कि हमारा जिला जो है मुष्ट्रे कैटल फरी हो गया है कि गौशालाओं के समस्या किसी की पाने की है विड़ी की है और भी समस्या है तो भो भी आज तुरंत मुख्य पे तब निक्टारा हो गया कुछ लोगों के जमीनों के इशू है वो थोड़ा लंबा चलेगा आ रहे हैं पत्वारी नहीं थे तो एदिम साब ने बुला है कि बढ़ आके जार उनके पेपर जिबा के लिए जमीने जाने है तांसर के लिए वो जाएं कुलू जिला में सौमवार से छटीवा साथवी के कक्षा भी शुरू हो गई है स्कूल शुरू होने से छोटे बच्चे काफी उतसाहित नजर आएं यहां हर कक्षा के लिए लंच ब्रेक का अलग-अलग समय निर्धारित किया गया है साथी विद्यार्थियों के स्कूलों में आने और जाने का समय भी अलग रहेगा इसमें 10 से 15 मिनट का अंतर रहेगा चात्रों की संख्या के अनुसार स्कूल प्रबंधन ने माइक्रो प्लान तैयार किया है यहां ज्यादा चात्रों की संख्या वाले स्कूलों में एक दिन छोड़ कर चात्र बुलाने की योशना भी बनाई गई है स्कूल पांचवी आठवी एट से लेकर प्लस टू तक एक तारीक से खुल गए थे और इस से एक हमें आइडिया लग गया था कि हमारा एक कैसे जा रहा है जो रियोपनिंग का स्कूल का है उसके बाद आज चट्थी और सात्वी क्लासिज के लिए भी स्कूल रियोपन हो गया है इसमें जो सबसे उत्साह था सभी पेरेंट्स में हैं बच्चों में हैं बच्चे काफी उत्साही थे और बहुत खुश थे जब आज स्कूल आए इवन पेरेंट्स भी बहुत खुश थे क्योंकि खुश होना भी एक स्वाविक था क्योंकि इतने टाइम के बाद जब बच्चा स्कूल आया और उसके बिलकुल एक निया सा फील हो रहा था और पेरेंट्स का कहना है कि इतने टाइम में बच्चों का ये यूनिफॉर्म इवन जो यूजी नहीं हो था कोई शॉर्ट हो गया चोटा हो गया किसी के मतलब जो भी साइज कम हो गया उसके और साथ में जहां तक त्यारियों की बात है जैसे ही हमने करोना से के नाम इसमें हम बहुत ही अच्छे से एक्सपिरियंस्ट हो चुके हैं कि हमें प्रॉपर सैनिटाइज मास्क और दूसरी सारी चीज़ें इसमें हम साबतानी बरत रहे हैं सारी इसमें और जहां तक पढ़ाई की बात है पढ़ाई हमने ऑनलाइन में भी रुकने नहीं दी जैसे हमारा ऑनलाइन के दुरान पढ़ाई हुआ लोकड़न के दुरान अब जैसे बच्चा स्कूल आ रहा है और हम उसको रिवाइज करने का हमरे पास एक बहुत अच्छा टाइम मिल और बहुत अच्छे से रिवाइज भी हो जाएगा जो राजगर्ड क्षेतर के बागवानों को पलम की नई नई किसम की विश्वस्निय खेती करने में अब कोई समस्या नहीं होगी इसके लिए राजगर्ड में पलम उतपादक संग का अगठन करने के बाद पहले चागरु पलम उतपादक संग के राजगर्ड यूनिट के अध्यक्ष सनम चोप्रा ने बताया कि विशेश के द्वारा पलम की घेती में आधुनिक तक्नीक किसमों वा रूट स्टॉक लाने पर चर्चा की गई विशिविर में राजगर्ड चेतर के साथ से अधिक प्रागती शील बागवानों ने भी भाग लिया मेरा नाम दीपक सिंगा है मैं प्लम फोरूम का फांडर मेंबर हूं और आज सनम चोप्रा जो यहां के प्लम फोरूम का यह है कि हम प्लम फोरूम की खेती को जो अभी प्रेजंट पॉइंट से आगे कैसे ले जाएं और मारा एक विजन है कि हमाचल पाइट 20-25 सेंटर आप एक्सलेंस इंप्लम फार्मिंग होए और इस लंग की खेती के लिए हम नौनी निवस्टी के साथ भी तालमेल मेहन के साथ एक अंडरस्टेंडिंग करेंगे आइसी आरे के साथ भी मारी तालमेल चड़ रही है ताके साइंटिस्ट और फार्मिंग झालमेल